गुड मॉर्निंग। आज है उनतीस फरवरी और आज के इस क्लास में हम Current Affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी को पता है कि जो Current Affairs होता है सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो ये क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप सभी पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न हो जाएगा आज का हमारा, भारत के पहले सेप्टिक टैंक सफाई रोबोट का क्या नाम है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है स्वच्छता एटम, बी कह रहा है होमोसेप एटन और सी कह रहा है रोबो क्लीनर 1.0 और सैनिटेक प्रो। तो भारत के पहले सेप्टिक टैंक सफाई रोबोट का नाम हो जाएगा होमोसेप एटन। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा इसको। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं कुछ। भारत का पहला सेप्टिक टैंक सफाई रोबोट जिसका नाम होमोसेप एटम है, इसका उद्देश्य है देश भर में मैला ढोने की प्रथा को खत्म करना और स्वच्छता अभियान को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य हो जाएगा। चलिए दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, भारतीय न्याय संहिता 2023 और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 के प्रावधान कब लागू होंगे? 1 जुलाई 2023 को, 1 जुलाई 2024 या 1 जनवरी 2023 या 31 दिसंबर 2023 कब यह लागू होंगे? जो तीनों अधिनियम है कब लागू होंगे? तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1 जुलाई 2024 को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और भारतीय न्याय संहिता 2023 और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 के जो प्रावधान है वह 1 जुलाई 2024 को लागू हो जाएंगे। चलिए यही बात यहाँ पे लिखा हुआ है तो मैंने अभी आपको बता दिया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन कह रहा है पंकज उधास किसके लिए प्रसिद्ध है? पॉप संगीत, बॉलीवुड आइटम गाने और शास्त्रीय संगीत। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी गायब है, तो पॉप संगीत के लिए तो नहीं थे, नहीं बॉलीवुड आइटम, संग, शास्त्रीय संगीत के लिए भी नहीं। तो यहाँ पे गज़ले के लिए जो पंकज उधास है वो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध थे, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, ऑप्शन नहीं है तो ध्यान रखिएगा गज़ले के लिए यह प्रसिद्ध है, ठीक है, गज़लों, गज़लों के लिए, ठीक है। चलिए अनुभवी गायक पंकज उधास का लंबी बीमारी के बाद 26 फरवरी 2024 को 73 वर्ष की आयु में मुंबई में, मुंबई में निधन हो गया है। पंकज उधास अपनी गज़लों के लिए, देखिए यहाँ पे आ गया ना गज़लों के लिए, ऑप्शन में नहीं दिया हुआ था तो कोई बात नहीं, मैंने आपको दो तीन बार तो बता ही दिया और यहाँ पर भी नोट डाउन किया हुआ है। पंकज उधास अपनी गज़लों के लिए प्रसिद्ध थे, ध्यान दीजिएगा पंकज उधास अपनी गज़लों के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पे ऑप्शन में नहीं था। जिनके नाम, जिनके नाम से चिट्ठी आई है, मोहरा से न कजरे की धार, चांदी जैसा रंग, एक तरफा उसका घर और आहिस्ता जैसे हिट गाने शामिल हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चार।
विश्व एनजीओ दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, 27 फरवरी को मनाया जाता है। चलिए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। हर साल 27 फरवरी को हम गैर सरकारी संगठनों एनजीओ द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्यों को महत्व देने के लिए विश्व एनजीओ दिवस वर्ल्ड एनजीओ डे मनाया जाता है। साल 2010 में विश्व एनजीओ दिवस को मनाए जाने की शुरुआत सबसे पहले बाल्टिक सी एनजीओ फोरम द्वारा की गई थी। साल 2014 में संयुक्त राष्ट्र और यूरोपीय संघ जैसे संगठनों से व्यापक समर्थन मिलने के बाद इसका आयोजन ग्लोबल लेवल पर किया जाने लगा था। यह 2010 में विश्व एनजीओ दिवस को मनाए जाने की शुरुआत सबसे पहले बाल्टिक सी एनजीओ फोरम द्वारा की गई थी। ध्यान में इसको जरूर रखिएगा। कब मनाया जाता है? हर साल यह 27 फरवरी को मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के नए क्षेत्रीय कार्यालय की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, चंडीगढ़ में की जाएगी। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने घोषणा की कि चंडीगढ़ में केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड का एक क्षेत्रीय कार्यालय खोला जाएगा। उन्होंने चंडीगढ़ में चित्र भारती फिल्म महोत्सव के समापन समारोह के अवसर पर यह घोषणा की। सीबीएफसी भारत सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्रालय में एक वैधानिक फिल्म प्रमाण निकाय है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अगला क्या कह रहा है, दुनिया की पहली वैदिक घड़ी किस भारतीय राज्य में स्थापित की गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, मध्य प्रदेश में स्थापित की गई है। इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी मध्य प्रदेश के उज्जैन जिला में स्थापित की गई है, जिसका अनावरण 1 मार्च को किया जाएगा। यह घड़ी भारतीय पारंपरिक पंचांग के अनुसार समय प्रदर्शित करेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 1 मार्च को शहर के जंतर मंतर पर बने 85 फुट ऊंचे टावर पर स्थापित इस घड़ी का वर्चुअल उद्घाटन करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सातवां देख लेते हैं। तेज गेंदबाज नील वैगनर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, वह किस देश के खिलाड़ी हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, न्यूजीलैंड के वह खिलाड़ी हो जाएंगे। चलिए इनके बारे में देख लेते हैं। न्यूजीलैंड के तेज गेंदबाज नील वैगनर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। वैगनर ने साल 2012 में अपना पदार्पण किया था। वैगनर ने अपने कैरियर में 64 टेस्ट मैच खेले और 260 विकेट लिए हैं। वह टेस्ट में न्यूजीलैंड के लिए सर्वकालिक पांचवें सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज के रूप में रिटायर हुए हैं। अगला प्रश्न है हमारा, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ये आपके हो जाएंगे जॉन निकोल लॉफ्टी इनन ईटन। ये आपके टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज, अ, जो शतक लगाने का रिकॉर्ड है इनके नाम हो गया है। चलिए इनके बारे में देख लेते हैं, इन्होंने कौन सा कारनामा किया हुआ है।
नामीबियाई cricket John Nicol Loftie Eaton ने केवल 33 गेंदों पर टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज शतक बनाकर क्रिकेट इतिहास में रच दिया है। अब टी ट्वेंटी जो क्रिकेट है उसमें सबसे तेज शतक लगाने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो ध्यान रखिएगा नामीबियाई जो क्रिकेटर हैं जॉन निकोल लॉफ्टी ईटन इनका नाम हो जाएगा, जो कि 33 गेंद पर इन्होंने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज शतक लगाकर क्या किया, एक इतिहास रच दिया है। उन्होंने नेपाल के कुशल मल्लवा सॉरी कुशल मल्ला द्वारा बनाए गए पिछले रिकॉर्ड को तोड़ दिया। ईटन के नेपाल के खिलाफ खेले गए एक टी ट्वेंटी मैच में यह उपलब्धि हासिल की। चलिए क्वेश्चन नंबर नवा कह रहा है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, स्पेन में किया जा रहा है। यहाँ पे लिखा हुआ है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 का आयोजन बार्सिलोना स्पेन में 26 से 29 फरवरी के बीच आयोजित किया जा रहा है। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 की मेज़बानी जीएसएमए द्वारा किया जा रहा है। जीएसएमए दुनिया भर में मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटरों के हितों का प्रतिनिधित्व करने वाला एक वैश्विक संघ है। क्वेश्चन नंबर 10 कह रहा है हमारा गगन गगनयान मिशन के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चार जो अंतरिक्ष यात्रियों को नामित नामित किया गया है गगनयान मिशन के लिए। चलिए अच्छे से जान लेते हैं यहाँ पे। भारत के महत्वाकांक्षी स्पेस मिशन गगनयान मिशन के लिए चार अंतरिक्ष यात्रियों के नाम की घोषणा कर दी गई है। इसमें group captain Prashanth Balakrishnan Nair, group captain Ajit Krishnan और ग्रुप कैप्टन अंगद प्रताप और विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला शामिल हैं। प्रधानमंत्री ने अंतरिक्ष यात्रियों को एस्ट्रोनॉट विंग भी प्रदान किए। तो आज के क्लास में बस इतने ही प्रश्न थे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, लाइक भी कर दीजिएगा। यदि आपका दिल करे तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए, और आप सभी एक बार playlist को चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।